एक ऐसी एक्स्प्रेस ट्रेंग जो सिर्फ भारत में ही चलती है जपान की नालियां भारत की नालियों से आखिर इतनी अलग क्यों होती है और गईस आखिर एक आईपेल की बोल को टीवी पर दिखाने का क्या चार्ज होता है तो गईस ऐसे ही मज़दर फैक्स जाने के लिए को अन तक जरूर से देखिएगा तो चलिए गईस वीडियो को शुरू करते हैं हमारी प्रित्वी वर्मांड का इतना चोटा हिस्सा है कि यह सूरज के अंदर लगबक 13,000,000 प्रित्वी स्विक्ट हो जाएंगी आसम भाट फैक्स नमबर टैन जपान की नालियां भारत की न हरानी होगी की दृत्य विश्वी यूत के दोरान एक सैने की जान इन सिक्कों ने बचाई थी क्योंकि दुश्मन की गोलियां इन सिक्कों पर जा लगी थी फैक्स नमबर नाइन एक छोद के अनुसार भारत में 80% लड़कियों की शादी लड़कों से नहीं बलकि उसकी नोकरी और उसकी प्रोप्टी से होती है फैक्स नमबर एड़ आपको जानकर हरानी होगी की आईपियल के एक बाल को टीवी पर दिखाये जाने का चार्ज 49 लाक रुपे होता है क्योंकि एक मैच की कीमत लगबग 118 क्रोड रुपे होती है फैक्स नमबर 7 बच्पन के कुछ साल हमें याद नहीं रहते हैं क्योंकि उस समय तक हमारे मस्तिक्ष में फिपो कैमपस लिक्सित नहीं होता और ये किसी भी चीज़ को याद रखने के लिए जरूरी होता है फैक्स नमबर 6 चीन ने पांडा जैसा दिखने वाला एक विशाल सोलर प्लांट बनाया है धाई सो एकड के इस विशाल सोलर प्लांट से 100 मेगा की बिजली उत्पन होती है इस प्लांट को इस तरह से बनाया गया है कि अगर इसे उपर से देखें तो ये एक पांडा की तरह दिखाई देता है स्कॉटलेंड दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जहां पर 16 वर्च के कम उमर के बच्चों को थपड़ नहीं मार सकते चाहे वह टीचर हो या पेरंट पुरी दुनिया में भारत ही एक ऐसा देश है जिसके पास हॉस्पिटल ट्रेन है उस हॉस्पिटल ट्रेन का नाम लाइफ लाइन एकस्प्रेस ट्रेन है अगर किसी नल्ग से एक सेकंड में एक बूंद पानी गिर रहा है तो एक साल में तकरीबन 11,000 लेटर पानी बरबाद हो जाता है इसलिए गाइस से वाल्टर प्लीज ये बड़ी अच्छी बात कही है आप आपको जानकर हैरानी होगी की एक कोकरच अपने सिर के बिना भी एक सब्ता तक जीवित रह सकता है आए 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 एक नमबर बान ओंग की अकरती का पहला श्रीमंदर राजस्थान के पाली से बाइस किलोमेटर दूर जोड़न गाउं में स्थेत है और गाइस आपको बता दे कि इसमें अलग अलग एक हजार आठ शिवजी की प्रतिमाई स्थापित की गई है तो गाइस अगर आपको वीडि सब्सक्राइस टाइंगे आपको अगली वीडियो में